हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे deadpool And Wolverine के ओटीटी रिलीज के बारे में, क्योंकि इस मूवी का अपना ही अलग फैंडम है। तो इस मूवी का आप लोगों को डिजिटल या वीओडी वर्जन कब तक देखने को मिलेगा और क्या इसमें भी आप लोगों को कोई एक्सटेंडेड वर्जन या डायरेक्टर कट देखने को मिलेगा जैसा कि आमतौर पर मार्वल की मूवीज में होता है। तो आज इन्हीं सब पे बात कर लेते हैं। तो अब तक बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन के मामले में deadpool And Wolverine झंडे ही गाड़ रही है। यहाँ तक कि इस मूवी से जो भी चीज फैंस एक्सपेक्टेड कर रहे थे इसने हर चीज को पूरा किया है और साथ में फैन सर्विस भी खूब भर के दी है। इस मूवी ने डेडपूल के पिछली मूवी के कलेक्शन रिकॉर्ड को भी ब्रेक कर दिया है, जो कि लग भी रहा था, लेकिन पहले ही वीकेंड में इतना कलेक्शन करके इसने बता दिया है कि मार्वल फैंस काफी टाइम से यही सब चाहते थे। तो यहाँ तो परफॉर्मेंस बेस पर तो ये मूवी थिएटर में दुनिया की नंबर वन मूवी बनी हुई है और आईएमडीबी रेटिंग भी इसकी आठ तक निकल कर आई है, जो कि मार्वल के अपने वापस ट्रैक पर आने के संकेत देता है। तो यहाँ बात इसके ओटीटी प्रीमियर की करें तो अक्सर मूवीज अपनी रिलीज के 45 दिन बाद डिजिटल पर देखने को मिल जाती है, लेकिन जैसे कि ये मार्वल मूवी है तो इसके साथ सीन ये है कि ये मूवी कम से कम 60 दिन तो डिजिटल या वीओडी पर आने में लेगी ही। इसका मतलब है कि आप लोगों को इसके लिए कम से कम अक्टूबर के लास्ट वीक तक रुकना ही पड़ेगा। और डिज्नी स्टूडियो की अपनी एक पॉलिसी भी अब है कि जितनी भी मार्वल मूवीज होती है वो इंडिया के अंदर रेंट या बाय वाले मॉडल पर नहीं मिलती है, यानी डायरेक्ट ही इनकी मूवीज का ओटीटी प्रीमियर देखने को मिलता है। और इस मूवी का वीओडी वर्जन हमें इंडिया से बाहर की कंट्रीज में ही देखने को मिलेगा, जो कि सिर्फ इंग्लिश वर्जन में ही होगा। यानी एक तरह से इंग्लिश में इसका डिजिटल वर्जन तो हमें अक्टूबर में ही देखने को मिल जाएगा। लेकिन अब बात आती है हिंदी ओटीटी रिलीज की, तो वो रिलीज डेट फिक्स की गई है नवंबर के पहले वीक में, जहां इंडिया में हम इसे डिज्नी हॉटस्टार पे देख सकेंगे। तो हिंदी लवर्स को फिलहाल तो इस मूवी के लिए नवंबर तक का तो वेट करना ही पड़ेगा, उससे पहले कोई चांस नहीं है कि हिंदी में देख पाए। और लास्ट में बात करें इसके एक्सटेंडेड कट की, तो फिलहाल इस मूवी के थिएटर में रहने तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आएगी कि मूवी से कोई सीन डिलीट किया गया है या नहीं, क्योंकि ये सब डिजिटल या ब्लू रे वर्जन के मार्केट में आने के बाद ही पता चलता है कि मेकर्स क्या एक्स्ट्रा फुटेज ऐड करके ओटीटी पर रिलीज करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही शॉर्ट एंड क्विक अपडेट के लिए सब्सक्राइब करिए Cinema & Popcorn को। Till then bye.